नमस्कार, आप देख रहे हैं Deswa News और मैं हूं आपके साथ ज्योति सिन्हा। बिहार वासियों के लिए बेहद ही खुशी की खबर है क्योंकि अब 5G सेवा बिहार वासियों के लिए आ चुकी है। बिहार के साथ साथ झारखंड और उड़ीसा में भी अब 5G का इस्तेमाल लोग कर सकेंगे। वहीं बिहार की राजधानी पटना में 5G की सेवा लॉन्च होने के साथ ही कई इलाकों को अभी चिन्हित किया गया है जहां पर ये सेवा लोगों को, ग्राहकों को मिल पाएगा। वहीं इसका विस्तार किया जा रहा है और बहुत जल्द सभी जगहों पर अब लोगों को 5G की सेवा मिल पाएगी। वहीं आपको बता दें कि 5G को लेकर के एक और जहां कार्य प्रगति पर है, तो वहीं इस 5G से अब लोगों को गेमिंग, मल्टीपल ऐप्स यूज करना, मैसेजेस करना, वीडियो अपलोड करना, इन सभी चीज़ों में आसानी होने वाली है क्योंकि अब 4G की तुलना में अगर देखा जाए तो 20 से 30 गुने स्पीड के साथ में 5G काम करने वाला है और इसके लिए कुछ भी एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगने वाला। अगर आपके फ़ोन में 5G पैच, अगर आपका फ़ोन 5G है तो फिर आप आराम से 5G सेवा का इस्तेमाल कर सकते हैं और एयरटेल इसे लेकर के अभी विस्तार करने पर काम भी कर रहा है। एयरटेल की सेवाएं patna Sahib gurdwara, Patna railway station, Dak Bangla, Maurya Lok, Bailey road, Boring road, city centre mall, Pataliputra industrial area सहित कुछ चुनिंदा स्थानों पर उपलब्ध है। एयरटेल पूरे शहर में अपनी सुविधाएं उपलब्ध करने के लिए नेटवर्क का विस्तार कर रहा है। एयरटेल 5G प्लस सेवा अब पटना एयरपोर्ट पर भी उपलब्ध है, जिससे यहां से उड़ान भरने वाले और यहां आने वाले एयरटेल ग्राहक हवाई अड्डा टर्मिनल पर इन सेवाओं का इस्तेमाल कर सकेंगे। बेंगलुरु एयरपोर्ट के नए टर्मिनल सहित पुणे, वाराणसी और नागपुर हवाई अड्डों पर एयरटेल 5G प्लस सेवा उपलब्ध है। 5G की सेवा मिलने के बाद अब एक और जहां ग्राहकों में खुशी है, तो वहीं अब देखना ये होगा कि इसका विस्तार कब तक हो पाता है और कब तक सभी ग्राहकों तक ये 5G की सेवा मिल पाती है। इसे लेकर के जो भी अपडेट होगा वो हम आप तक पहुंचाएंगे। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए Deswa News के साथ।
सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।